हलो हाई नमस्ते दोस्तों फैक्ट इन्यूवर्स की और एक दमदार वीडियो में आप सब का स्वागत है आज की वीडियो में हम जानेंगे आखिर क्यों इजेप्ट सियन बिल्ली की पुजा करते थे और एसा कौन सी जहर है जो एक ग्राम पांच करोड लोगों का जान ले सकत है और हाँ आखिर क्यों हमारा देश दुनिया में सबसे खास है एसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट को लेके शुरू करते हैं आज की वीडियो फैक्ट नमबर वन दुनिया की सबसे बड़ी पहली केमरा दोस्तों हाँ आज के बच्चे बच्चे तक भी स्मार्ट फोन से अपन किन था जी हाँ दोस्तों इसका साइज आठ फीट वाई साड़े चार फीट था और इसको बनाने के लिए पांच हजार डोलर यानि कि आज के समय में तक्रीवन तीन लाग बहत्तर हजार रुपे की लागत लगी थी यह केमरा 1894 में जॉर्च इस्टमेन ने बनाए थे और सन 1900 में इसकी पहली तस्वीर उस समय की सबसे बड़ी रेलवे औल्टोन रेलवे को उठाने के लिए उप्योग किया गया था फेक्ट नमबर टू हम सबको पता है कि सूरज मुखी फूल हमेशा धूब की और अपनी दिशा बदलती रहती है मगर क्यूं तो चलिए दोस्तों आज इससे भी परताफास करते हैं बग्यानिक आधार पर सूरज मुखी पूरब की और खिलने की एक खास विदी है जिस तरह इंसानों में बायलोजिकल प्लॉक यानि की जैविक घड़ी होती है उसी तरह सूरज मुखी फूलों में हेलियोट्रापेजम प्लॉक पाय जाते हैं ये घड़ी सुरज की रोशनी को डिटेक्ट करते हैं और फूलों को उस तरफ मोडने को प्रेडित करते हैं और ठीक इंसानों की तरह ही ये फूल रातों में भी विश्राम लेते हैं हे ना मज़ेदार बात फैक्ट नमबर त्री आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे खतरनाक जहर की बारे में जिसकी एक ग्राम पाँच करोड लोगों का जान ले सकती है जिसका नाम है पॉलोनियम 210 दरसल इसकी खोज 1898 में मसूर भोतिक बिद और रसायन सास्त्री मेरी क्यूरी ने निजात किये थे जिन्हें रेडियम की सुधिकरण के लिए रसायन सास्त्र का नोबल पूरसकार भी मिला था पॉलोनियम 210 इतनी खतरनाक जहर है कि इसकी एक कण इंसान की अंदुरुनी भाग के साथ साथ दिने और इम्यून सिस्टम को भी बहुत तेजी से नश्ट कर सकती है आपको जानके हैरानी होगी कि इजिप्टसियन बिल्ली को भगवान मान के पुजा करते थे जी हाँ दोस्तों जो बिल्ली हमारी रस्ता काड़ते ही हम अपसबुन मानते हैं उस बिल्ली को इजिप्ट के बैसी भगवान मानने के पीछे बहुत ही मज़ेदार बात है दरसल बिल्ली चुहों की सिकर करता है ये देखके इजिप्टियन सोचे बिल्ली उनकी रख्षा करती है और बिल्ली को बोलो भगवान समझ के पुजा करने लगे फेक्ट नमबर फाइव डेवलोफ कोंट्री इंगलंड और युएसे में तीन या चार भासाइं बोला जाता है वही पर हमारा देश भारत में लगभग नो सो भासाओं का उपियोग होता है वेसे तो हमारी देश में ओफिसियाली 22 भासाओं का प्रयोग किया जाता है मगर हमा हमारे लिए ये गर्व की बात है कि most number of English speaking citizens यानी सबसे ज़्यादा इंगलिस बोलने वाला लोगों में हमारा देश second position में आता है और पहले नमबर पे आता है USA है ना हम भारतियों के लिए गर्वी की बात तो आज के लिए वीडियो यही समाप्त करते हैं वीडियो अच्छा किजिए फिर मुलाकात होगी और एक नए वीडियो में तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जय हिंद